हे वाईटीबीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि क्या आप बता सकते हैं कि कल मनाली में बर्फ पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी, स्नोफॉल होगी कि नहीं होगी, और इससे अगर थोड़ा सा आगे चलें तो क्या शिमला में अगले 10 दिनों में किस किस दिन स्नोफॉल होने वाली है, क्या नैनीताल में अगले एक महीने तक किस किस दिन कैसा कैसा वेदर रहेगा, ये सारी जानकारी अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो मेरे अकॉर्डिंग 90% ऐसे लोग होंगे जिनको पता ही नहीं होगा कि कैसे वो गूगल बाबा की सहायता से इस चीज को पता कर सकते हैं। जस्ट अपने मोबाइल में जाकर के, आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में जाकर के ये इंफॉर्मेशन बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं। और ये इसलिए भी सबसे ज्यादा जरूरी है क्योंकि अभी स्नोफॉल का वेदर स्टार्ट हो चुका है। नवंबर से लेकर के मार्च के बीच में ऐसे हिली एरियाज में स्नोफॉल पड़ती ही पड़ती है। ये आपके सेफ्टी के पर्पज से भी बहुत ज्यादा आपको फायदा पहुंचा सकता है। और अगर आप बात करें, अगर आप स्नोफॉल के लवर हैं या आप पहली बार स्नोफॉल देखने के मूड से ही जा रहे हैं इन हिल स्टेशंस पे, तो आपके लिए तो यार ये बहुत अच्छी चीज होने वाली है कि मैं आपको आज बताने वाला हूं कि किस तरह से आप गूगल बाबा की सहायता से जो मैं वेबसाइट बताऊंगा वो लैपटॉप में भी बताऊंगा और मोबाइल वर्जन पर भी आपको जाके बताने वाला हूं कि किस तरह से आप पता लगा सकते हैं कि क्या नेक्स्ट डे स्नोफॉल पड़ने वाली है, क्या वेदर रहेगा, कब सनसेट होगा, कब सनराइज होगा, रात के टाइम का वेदर क्या होगा, मौसम क्या होगा, कितने डिग्री सेल्सियस का तापमान रहेगा, रात का, दिन का, सब चीजें आपको बताने वाला हूं। नेक्स्ट 10 डेज कब तक आप पता लगा सकते हैं, नेक्स्ट 1 मंथ तक का आप पता लगा सकते हैं। तो ऐसी यूनिक जानकारी को हासिल करने के लिए आइए चलते हैं आपको लेकर के अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और एक एक करके डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपको बता देते हैं। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करेंगे लैपटॉप से और फिर चलेंगे मोबाइल। और हाँ दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देखिए रेड बटन आ रहा है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब जा करके कर लें। साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि YTBHARAT पर मैं ऐसे कंटेंट को लेकर के आता हूं जो यूनिक होते हैं, किसी भी प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडियम पर वो शायद ही उपलब्ध होते हैं। इसी तरह की बहुत ही यूनिक इंफॉर्मेशन को देखने के लिए YTBHARAT चैनल पर हमेशा रहें और ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ये मेरे मोराल को बूस्ट करता है। आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
पहले हम लैपटॉप की स्क्रीन में हैं, यहां पर आप टाइप कर सकते हैं मनाली वेदर प्रेडिक्शन। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने मनाली वेदर प्रेडिक्शन के लिए स्क्रीन ओपन हो गई है। अब इसमें अगर आप पूरी तरह से इसकी इंफॉर्मेशन देखना चाहें तो नीचे आ रहा है वेदर डॉट कॉम। ये इस वेबसाइट के थ्रू आप पूरी तरह से टेम्परेचर, प्रेडिक्शन स्नोफॉल की, क्या रहने वाला है इवनिंग में, क्या मॉर्निंग में, क्या बारिश होगी, क्या बर्फ पड़ेगी, क्या सूरज निकलेगा, सब कुछ बताएगा। देखिए हम आ चुके हैं स्क्रीन में। अब आपको बता देता हूं इसको देखने का तरीका क्या है। दोस्तों यहां पर सबसे पहले देखिए टैप है टुडे, Hourly, 10 day, weekend, monthly, मतलब किसी भी बेसिस पे आप देख सकते हैं। आज का घंटों के हिसाब से, 10 दिन के हिसाब से, वीकेंड के हिसाब से, मंथली के हिसाब से, किसी भी डेट का आप इस तरह से पैटर्न देख सकते हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम ये होती है कि 10 डेज तक तो एक्यूरेट दिखाता है, लेकिन जब आप मंथली में जाएंगे तो आपको जो लास्ट की डेट है वो आपको सही नहीं दिखाएगा या तो दिखाएगा ही नहीं। आइए चलते हैं, सबसे पहले यहां पर देख लेते हैं। आपके सामने जो वेदर आ रहा है, हमने मनाली की बात करी थी तो मनाली के अंदर एक जगह की लोकेशन दिखा रहा है, डुंगरी विलेज हिमाचल प्रदेश वेदर, ये मनाली के पास ही है। अभी का टेम्परेचर बता रहा है बाईस बज के इकतीस मिनट पर cloudy, 25% chance of rain until तेईस बज के तीस मिनट तक। 7 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चल रहा है। मॉर्निंग में 9 डिग्री सेल्सियस था, सनी वेदर था, टुडे फॉरकास्ट में सनी वेदर था, आफ्टरनून में क्लाउडी हो गया और इवनिंग में 25% संभावना है कि हल्की बारिश होने वाली है और ओवरनाइट में 8 डिग्री सेल्सियस होगा और 40% की संभावना है कि पूरी रात में बारिश हो सकती है। यहाँ पे नेक्स्ट आवर्स पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, नेक्स्ट आवर्स का भी प्रेडिक्शन आपको दिखा देगा, वो भी आप यहाँ से पूरा चेक कर पाएंगे। मंडे दिसंबर 7 लोकेशन दिखाया, आवरली वेदर में बता रहा है 7 डिग्री सेल्सियस, विंड इस हिसाब से चल रही है, हवा ह्यूमिडिटी इतनी है, यूवी इंडेक्स इतना चल रहा है। अब देखिए आवरली के हिसाब से आपको यहां पर दिखा रहा है, घंटों के हिसाब से कब कब कैसा कैसा वेदर रहेगा आप पूरा देख सकते हैं, कितना कितना टेम्परेचर रहेगा, रेन कब कब पड़ेगी, मतलब कितनी जबरदस्त इंफॉर्मेशन है जो गूगल के थ्रू हम पता लगा रहे हैं दोस्तों। ट्यूसडे भी देखा आपने, मंडे भी देखा आपने, ये सब इसने बताया। अब चलते हैं आपको वापस लेकर के और डिटेल में आपको जानकारी दे देते हैं कि अगर हमें सपोज that हमें 10 डेज का पता लगाना हो तो नेक्स्ट 10 डेज का आप कैसे पता लगाएंगे। इस टैब पर आइए, 10 डेज पे क्लिक करिए। 10 डेज पे जैसे आप क्लिक करेंगे, अब आप देखिए आपके सामने सपोज that आप प्लान बना रहे हैं अगले 10 दिन में आपको मनाली जाना है और आप स्नोफॉल लवर हैं, जाई स्पेशली उसी के लिए रहे हैं, तो देखिए कितना जबरदस्त चीज आपके लिए हो सकती है। या आप पहले स्नोफॉल देख सक चुके हैं और आपको स्नोफॉल से बचना है ताकि आराम से ड्राइव करके आप कार से पहुंच सकें, तो ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं। तो आपको आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कब स्नोफॉल हो सकती है कब नहीं हो सकती है, 90 से लेकर के 95% एक्यूरेसी होती है इस डेटा पे, क्योंकि मैंने खुद ट्राई एंड टेस्टेड किया हुआ है इस डेटा को। आप सामने स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे, वीडियो चल रहा है, उसमें जब मैं मनाली गया, जब मैं नैनीताल गया, जब मैं शिमला गया, मैंने इसी की हेल्प से वहां पे स्नोफॉल का पता लगाया और स्नोफॉल पर ही मैं वहां पर गया हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे वीडियो पर comment करते हैं कि किस तरह से आप पता लगाते हैं कि स्नोफॉल पड़ने वाली है नहीं पड़ने वाली है। तो दोस्तों मैंने सोचा कि आपके साथ इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाए। और देखिए यहां पर अब एक एक करके हम डेट देख लेते हैं। ट्यूसडे आठ को रेन की संभावना है, ये बताया इसने। यहां पर देखिए रेन अब आ रहा है सैटरडे बारह तारीख छह डिग्री सेल्सियस। देखिए दोस्तों रेन और स्नो दोनों पड़ेगा उस दिन, ये इसने बता दिया। आपका संडे तेरह तारीख को रेन और स्नो शावर पड़ेगा, मतलब बर्फ की बारिश होने वाली है उस दिन। तो दोस्तों स्नोफॉल लवर हैं तो भैया ये सबसे अच्छा मौसम है। दिल्ली से मनाली जा रहे हो तो तरीका बता देता हूँ, सात तारीख को निकलो, सॉरी फ्राइडे को ग्यारह तारीख को निकलो और अगले दिन आप स्नोफॉल आप देख पाएंगे, उसके अगले दिन भी आप स्नोफॉल देख पाएंगे। टेम्परेचर आपको बता ही रहा है। उसके बाद जब आप ग्यारह तारीख को निकलेंगे, इस दिन घूमिए, इस दिन ग्यारह तारीख को आप निकलेंगे, आप नेक्स्ट सैटरडे को बारह तारीख को पहुंचेंगे और वहां पर स्नो भी देखेंगे। और तेरह तारीख को जब होटल में रहेंगे या सोलांग वैली में रहेंगे तो स्नो शावर का मजा ले सकते हैं। और उसके बाद आपका जब लौटने का टाइम होगा तो इस दिन भी आपका मोस्टली सनी रहेगा और इस दिन आपका पार्टली क्लाउडी रहेगा। तो इस तरह से आप मनाली का सीन, ये मैं सिर्फ एक सैंपल दे रहा हूं, इसी चीज को आप शिमला में, नैनीताल में, लाहौल स्पीति में, कहीं भी आप जाना चाहें इस चीज को आप फॉलो कर सकते हैं। इस तरह से प्लान बना सकते हैं। जैसे आपका फाइव नाइट सिक्स डेज का मनाली का प्लान होता है तो उसके अकॉर्डिंग डिसाइड कर लीजिए कब निकलेंगे और किस दिन जब आप वहां पे रहेंगे सोलांग वैली में या आप मणिकरण में रहेंगे तो आपको अगर स्नोफॉल चाहिए तो उसके अकॉर्डिंग मतलब सब कुछ आप रीसेट या पहले से ही सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको सब कुछ ये बता रहा है कि किस किस दिन पर आपको क्या क्या चीजें मिलेंगी, कैसा कैसा वेदर रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप पता लगा सकते हैं। अब मंथली में आ जाते हैं, मंथली की बात कर रहे हैं, मंथली का वेदर पता लगाना चाहें तो उसमें क्या ये बता रहा है या ये फेल हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए। तो ये आपको पूरा वेदर बता रहा है, उनतीस, तीस, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, ये दोस्तों दिसंबर की डेट्स आपकी चल रही हैं। ये आज की आपकी डेट है सात दिसंबर, ये बता रहा है आपको। और उसके बाद नीचे आ जाइए तेरह तारीख, चौदह तारीख, और उसके बाद देखिए जब हम यहाँ पर इक्कीस तारीख को आ रहे हैं तो इक्कीस तारीख के बाद से यहाँ पर इसने दिखाना बंद कर दिया है, क्योंकि ये पीछे से आपको दिखा रहा था। तो कोई बात नहीं है, फिर भी यार इतना एक्यूरेट आप पता लगा पा रहे हैं कि आप पहले से ही कोई भी आपको पैकेज की बुकिंग करानी हो तो वो डिसाइड कर सकते हैं। तो ये सब कुछ फिक्स करने के लिए इससे बेहतरीन टूल मेरे ख्याल से हो नहीं सकता। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा ये स्टेप सारे। अगर नहीं समझ में आए तो वीडियो को पीछे बैक करके आप फिर से स्टार्ट कर लीजिए और समझ लीजिए कि करके सारी इंफॉर्मेशन। आइए चलते हैं। ये तो बात हुई आप लैपटॉप या डेस्कटॉप की सहायता से गूगल को ओपन करके किस तरह से प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कब स्नोफॉल पड़ेगी या कब कैसा वेदर होने वाला है।
आज का, अगले घंटों का, 10 दिनों के अंदर या वीकेंड पर या मंथली के अंदर। तो उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको बहुत ही सही से समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं आपको लेकर के अपने मोबाइल के अंदर और मोबाइल में किस तरह से आप इस सेम चीज को पता लगा सकते हैं। थोड़ा सा आपको देखने में डिफरेंट लगेगा, लेकिन वहां पर इससे ज्यादा जो है वो इजी होता है। चलिए निकलते हैं लैपटॉप से और चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन में। आइए दोस्तों।
तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन में और यहाँ पे चलते हैं Google के टास्क बार में। चलिए सबसे पहले वॉइस से, Google वॉइस से सर्च करके देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किया मैंने Google वॉइस में, Manali वेदर प्रेडिक्शन। ये देखिए दोस्तों, हमने Google वॉइस का यूज़ करके आपके सामने कितनी आसानी से ये सेम चीज़ जो अभी मैंने लैपटॉप की स्क्रीन में दिखाई थी, सेम आप वॉइस का Google वहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं टाइप करके भी यहाँ पे लिखना चाहूँ तो सेम चीज़ आपको मिलेगी, आप टाइप करके सर्च कर सकते हैं। और ये देखिए नीचे आ रहा है सोर्स वेदर डॉट कॉम, यहाँ पे आप देख रहे होंगे सोर्स वेदर डॉट कॉम के थ्रू आ रहे हैं। यहाँ पे क्लिक करके और डिटेल भी हासिल कर सकते हैं। अब ये आज का सारा कुछ दिखा रहा है आपका। टू नाइट सेवन दिसंबर शावर की संभावना है, ये इसने बता दिया है, आवर्स के हिसाब से आपको बता रहा है। अब चलते हैं टुमारो। टुमारो का क्या वेदर रहेगा वो आपको उसने बता दिया, रेन एंड स्नो का चांस यहाँ पे बता रहा है। और टेन डेज पे चलते हैं तो वहां पर ये चांसेस बता रहा है कि क्या क्या हो सकता है। टुडे शावर, ट्यूसडे में रेन एंड स्नो, वेडनेसडे में स्नो, थर्सडे में स्नो, फ्राइडे में स्नो, सैटरडे में स्नो, संडे में स्नो। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको सब कुछ एक्यूरेट बता रहा है, लगभग 90% से लेकर 95% के बीच में कि कहाँ कहाँ पे किस किस दिन पर क्या क्या वेदर रहेगा, कब कब स्नो की संभावना है, कब कब स्नो की संभावना नहीं है, ये सब चीज़ें आपको बता रहा है। और अगर आप इसकी वेबसाइट में जाकर के देखेंगे तो जैसे आपने लैपटॉप की स्क्रीन में देखा पूरे महीने का वेदर बता रहा था, आप यहाँ से भी पूरे महीने का वेदर पता लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, समझ में आ गई होगी। अब आपको बता देते हैं यहाँ पर भी क्लिक करके नैनीताल का वेदर आप जाना चाहें, नैनीताल वेदर प्रिडिक्शन, मतलब पूरे वर्ल्ड में कहीं भी आप घूमने जा रहे हो वहाँ का वेदर आप पता लगाना चाहें, चाहे वो स्नोफॉल हो या किसी भी तरह का वेदर हो, तो आप पता लगा सकते हैं। मोबाइल में बैठे-बैठे जानकारी हासिल कर सकते हैं, लैपटॉप में बैठे-बैठे जानकारी हासिल कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सारी जानकारी आपके सामने फिर से आ गई और हिंदी में दिखा रहा है नैनीताल मौसम के भविष्यवाणी, हिंदी में खोजें भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके हिंदी में खोजें
तो इस तरह से आप देख सकते हैं six degree clear feels like six degree tonight seven December clear है। और आगे का आप देखना चाहें टेन डेज तक तो नैनीताल का टेन डेज का भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारा सनी दिखा रहा है आपको, किस किस दिन पार्टली क्लाउडी दिखा रहा है, लेकिन बाकी सब कुछ क्लियर है। तो पूरे वर्ल्ड में कहीं का भी आप इस तरह से वेदर प्रेडिक्शन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। गूगल बाबा की सहायता से वेबसाइट में जाकर के आप सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ आपको समझ में होगी, आ गई होंगी, लेकिन इससे जुड़े कोई भी सवाल अगर आपके रह जाते हैं तो वीडियो पर comment करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करना।
सब्सक्राइब कीजिए YTBharat चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री।